Hello dear students, welcome to Apni Kaksha. और आज अपने कॉलेज सीरीज में एक नया कॉलेज लेके आया हूँ और नाम आपको दिख रहा है AIIMS Rishikesh. यस, मैंने आपको जब एम्स का रिव्यू बताया था, मैंने बताया था दिल्ली एम्स के बाद गवर्नमेंट ने अमेंडमेंट निकाल के कुछ और एम्स बढ़ाने का प्रोसेस चालू किया था, जिसमें एक साथ छह एम्स बनाए गए थे, जिसमें से एक एम्स हम लोग भुवनेश्वर वाला लास्ट क्लास में कवर कर चुके हैं, लास्ट वीडियो में कवर कर चुके हैं। इस वाले वीडियो में हम लोग नए एम्स के बारे में बात कर रहे हैं, जो है हमारा AIIMS Rishikesh. नाम से ही पता है, ऋषिकेश, ऋषि मुनियों की जमीन, ऋषि मुनियों की भूमि, जिसे हम लोग देवभूमि बोलते हैं। अगर आप देख पाएंगे तो ये कॉलेज कुछ ऐसे पहाड़ों के बिल्कुल गोद में, yes in the lap of hills, पहाड़ों के बिल्कुल बीचों बीच कहीं बहुत ही खूबसूरत सी जगह पे ये कॉलेज यहाँ पे Uttarakhand के ऋषिकेश में प्लेस्ड है। ये स्टेब्लिश हुआ, ये कॉलेज स्टेब्लिश किया गया 2012 में। और आप यहाँ पे देख रहे हैं कि ये कैंपस खत्म होने के ठीक बाद ही गंगा यहाँ पे बहती हुई आपको दिखाई दे रही है। तो मैंने आपको पहले ही भी बताया था कि जो बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनको एक बेटर एजुकेशन चाहिए और वो चाहते हैं, उनको पसंद है हिली एरियाज, तो वो ये एम्स ले सकते हैं। मेरे जानने वाले ऐसे बहुत सारे बच्चे हो चुके हैं जिन्होंने एम्स, AIIMS Rishikesh को ओवर बीएचयू केजीएमसी भी ऑप्ट किया है। इसका एक रीजन है, यहाँ पे अट्रैक्शन जो नेचुरल ब्यूटी है वो तो है ही है बेटा इस कॉलेज में, बट ये कॉलेज बहुत नया होने के बावजूद हमारे रैंकिंग के एनआईआरएफ रैंकिंग में बहुत ऊपर आता है। लेकिन इससे ऊपर ही आते हैं बीएचयू और केजीएमसी, फिर लोगों ने क्यों छोड़ा? क्योंकि इस कॉलेज का जो करिकुलम है वो ठीक एम्स दिल्ली वाला है। तो जिन बच्चों को एम्स में पढ़ने का सपना है कि मुझे एम्स दिल्ली जाना है, किसी रीजन से नहीं जा पाए, तो वो बच्चे भी यहाँ पे चले जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे उनको काफी चीजें नई मिल जाती हैं। एक तो करिकुलम एम्स वाला, जो वो सिलेबस पढ़ना चाहते थे, जिन चीजों के प्रैक्टिकल करना चाहते थे, जो उनको रिसर्च करना था, वो सब कुछ इस कॉलेज में मिल जाता है, पहली चीज। दूसरी चीज, नेचुरल ब्यूटी बहुत अच्छी, बहुत ही अच्छी जगह पे है कॉलेज। तीसरी चीज, इस कॉलेज के अंदर जो पीजी की सीट्स हैं वो एम्स दिल्ली के बाद मैक्सिमम पीजी सीट्स वाली कॉलेज है ये AIIMS Rishikesh. तो यहाँ पे पीजी के जिन बच्चों का, मैंने आपको पहले ही बताया था कि बच्चों का बहुत ज्यादा होता है कि यार पीजी हम कहाँ से सिक्योर कर पाएंगे इजीली, तो जिन बच्चों का पीजी का ड्रीम है ना, वो बच्चे यहाँ पे जाते हैं बहुत सारे दूसरे कॉलेजेस को ड्रॉप करके, क्योंकि उन्हें यहाँ पे पीजी करने के लिए इजीली मिल जाता है। तो क-, पीजी की बात हमें करनी नहीं, फिलहाल हम लोग यूजी की बात कर रहे हैं, बट चूंकि वो फ्यूचर में जरूरत होती है इसलिए बच्चे इस कॉलेज की तरफ अट्रैक्ट होते हैं। ये कुछ ऐसे पॉइंट्स मैंने आपको बता दिए जिनके हेल्प से आप समझ पाए कि क्यों ऐसे भी बच्चे हैं जो दूसरे कॉलेज को ड्रॉप कर रहे हैं AIIMS Rishikesh के लिए। 2012 में ये कॉलेज स्टेबल हुआ।
बनाया गया इसको 2012 में अमेंडमेंट के बाद, हम लोग पहले ये सब बातें कर चुके हैं। Uttarakhand देवभूमि में ये कॉलेज प्लेस है, राइट। जब हम इसके कैंपस की बात करते हैं तो इसके जो कैंपस एरिया है, यहाँ पे लिखा नहीं है, मैं लिख देता हूँ। कैंपस एरिया वूपिंग बहुत बड़ा, कहीं ना कहीं जरूर मैंने मेंशन किया था, मैं भूल गया, बट ठीक है, 400 प्लस एकड़। इसका जो कैंपस एरिया है वो 400 एकड़ से भी बड़ा। यहाँ पे जो लैंड मिली है इस कॉलेज को 400 एकड़ से भी ज्यादा बड़ी यहाँ पे इसको लैंड एरिया दिया गया है, जहाँ पे ये कॉलेज धीरे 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 डेवलप होके पूरी फुल्ली स्टेब्लिश होगा। अभी ये चल रही है, यहाँ पे बहुत सारी और चीजें बनाई जा रही हैं, डेवलप किए जा रहे हैं। क्योंकि अभी ये कॉलेज बहुत नया है, लेकिन एम्स है, देवभूमि Uttarakhand में है, पहाड़ों के बीच में है, तो बच्चों का अट्रैक्शन डेफिनेटली ये बना हुआ है। और यहाँ पे करिकुलम एम्स वाला फॉलो किया जाता है, तो ये पीछे भी कैसे रह सकता था। इसलिए अगर आप देखेंगे तो ये All India Institute of Medical Sciences Rishikesh was established in 2012 and it located in the banks of river Ganga, Ganga के ठीक किनारे पे है। Rishikesh is the one of the six AIIMS in India. ये थोड़ा सा पुराना न्यूज लग रहा है यहाँ पे कि अब तो बहुत सारे हो गए, बट ठीक है। ये 22 बेस्ट मेडिकल कॉलेज, एनआईआरएफ रैंकिंग क्या है इसकी, 22nd best medical college. NIRF ranking में भी ये बहुत ऊपर आता है। 2023 की एनआईआरएफ रैंकिंग के हिसाब से ये 22वें नंबर का बेस्ट मेडिकल कॉलेज था। तो हम रैंकिंग को भी ध्यान में रखते हैं, कैंपस को भी ध्यान में रखते हैं। यहां से देख रहे हैं, ये थोड़ा सा इसका ड्रोन व्यू लिया गया है कैंपस का। The institute is situated in the bank of holy river Ganga and the campus is spread over an 200 एकड़। अभी 200 एकड़ में इसका कैंपस है, बट इसको जो जमीन मिली हुई है ओवरऑल वो 400 एकड़ की मिली हुई है, जहां पे ये फुली फंक्शनल होते होते बनते बनते डेवलप होके इन फ्यूचर तैयार होगा। लिखा है ऋषिकेश है the state of the art facilities. यहाँ पे जो कलाकारी है, जो बनाने में बिल्डिंग को, बहुत ही सुंदर बिल्डिंग है, बहुत ही, मतलब इसको बोलते हैं ब्यूटीफुल एम्स, है ना। अमंग द ऑल एम्स, इस AIIMS Rishikesh को बोला जाता है ब्यूटीफुल एम्स। ये सबसे सुंदर प्रिटीएस्ट एम्स बोला जाता है इसको, ब्यूटीफुल नहीं था, सॉरी, इसको टैग मिला हुआ है प्रेटिएस्ट एम्स का, सबसे सुंदर एम्स कॉलेज का टैग मिला हुआ है इसको। बहुत ही अच्छा स्कल्पचर है यहाँ का, इसको बनाने में बहुत मेहनत की गई है और बहुत सुंदर बना हुआ है, है ना। तो यहाँ पे लिखा हुआ है AIIMS Rishikesh है state of art facilities and infrastructure. Infrastructure में और इसकी आर्ट फैसिलिटीज बहुत अच्छी है यहाँ के, तो इसको you know one of the most demanded medical college in India. तो जिन बच्चों को ऐसा होता है ना कि हमें एकदम ऐसी बढ़िया लोकेशन वाली और सुंदर से दिखने वाले कॉलेज में जाना है, उनके लिए भी ये बहुत अट्रैक्शन है। बहुत सारे फैक्टर्स हैं, हम लोग करेंगे बात वन बाय वन।
राइट। यहाँ पे the institute is well known for its national and international research collaboration. ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि जो ये इंस्टीट्यूट है, जो ये एम्स है, इस एम्स को कोलैबोरेट किया गया है, जोड़ा गया है बहुत सारे दूसरे जगहों के साथ। National and international research collaboration, national level पे और इंटरनेशनल लेवल पे दोनों जगहों में इसका रिसर्च के साथ, रिसर्च के लिए कोलैबोरेशन किया गया है। एक्चुअल में आपको बताऊँ, एम्स का मतलब हम यही जानते हैं कि बढ़िया मेडिकल फैसिलिटीज एंड बढ़िया रिसर्च। लेकिन अभी चूंकि ये कॉलेज बहुत नया है, यहाँ पे रिसर्च फैसिलिटीज धीरे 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 बढ़ाई जा रही हैं and in future undoubtedly research के सेक्टर में ये एम्स भी एक बहुत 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 नेम एंड फेम वाला कॉलेज बन जाएगा। बट अभी क्योंकि ये बहुत नया है, हम ये बोले कि यहाँ पे सारी चीजें हो जाए, है ना, तो इतने कम टाइम में ये सब देखने को बोलते हैं कॉलेज ही तो बना है, बट मेडिकल कॉलेज बनाना फुल, फुल्ली फंक्शनल, फुल्ली तरीके, पूरी तरीके से उसको डेवलप करके हर चीज को गवर्न कर पाना इतना आसान नहीं है। तो बाय the time ये definitely one of the best medical college of India ये डेवलप होगा। बट अभी यहाँ पे रिसर्च की फैसिलिटीज भी यहाँ पे लिख दिया मैंने कि है, बट मैं खुद बोल रहा हूं कि अप टू the mark नहीं है। मतलब जो आप एक्सपेक्टेशन लेके जाते हैं कि हम एम्स दिल्ली में हैं, वो है भी तो कितना पुराना, वो है भी तो कितना पुराना कि एम्स दिल्ली की रिसर्च फैसिलिटीज, बीएचयू की रिसर्च फैसिलिटीज वो वैसी नहीं है, बट है, है ना, उस लेवल की नहीं है, बट यहाँ पे भी अच्छी फैसिलिटीज हैं। और यहाँ पे this is the institute is in the process of establishing a stem cell research centre. Stem cell के ऊपर काम करने के लिए रिसर्च सेंटर यहाँ पे बनाया जा रहा है। और इसके कुछ कोलैबोरेशंस की बात कर लें, कहाँ कहाँ पे, तो यहाँ पे टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल के साथ ये कोलैबोरेट है, जो नेशनल कोलैबोरेशन की बात कर रहे हैं। पतंजलि यूनिवर्सिटी Uttarakhand में सुना होगा आप लोगों ने, उसके साथ भी ये अटैच है। आईआईटी रुड़की के साथ इसका अटैचमेंट है, and Hans foundation and others, और दूसरे भी हैं। ये तो मैंने कुछ मेजर मेजर यहाँ पे बता दिए आपको। रादर देन that, इसके साथ मैंने आपको बताया कि इसका इंटरनेशनल कोलैबोरेशन भी है। इंटरनेशनली देखा जाए तो इंटरनेशनल इंडिया ट्रस्ट के साथ, trust Columbia Asia hospital private limited, Columbia Asia hospital private limited के साथ भी इसका है, and Maharshi international Vedic university and others, कुछ दूसरे वैदिक यूनिवर्सिटी एंड इसके अलावा भी बहुत सारे दूसरे ऑर्गेनाइजेशन के साथ ये कोलैबोरेट है। तो ओवरऑल एक बात क्या निकल के आ रही है कि रिसर्च फैसिलिटीज यहाँ पे अच्छी हैं। सिंस ये कॉलेज थोड़ा नया है तो इतनी अप टू मार्क नहीं है, बट एक चीज श्योर है कि इन कमिंग फ्यूचर ये कॉलेज इंडिया के टॉप बेस्ट मेडिकल कॉलेजेस में से होगा, जहां की रिसर्च फैसिलिटीज भी एक ग्रेड होंगी। डेवलपिंग फेज में है, बाद में यहाँ पे सारी फैसिलिटीज आपको मिल जाएंगी।
The institute is well equipped with the latest medical instrument. मैं फिर से वही बोल रहा हूँ कि जब कॉलेज ही नया बना हुआ है, नया कॉलेज है, तो नए कॉलेज में सारी फैसिलिटीज बिल्कुल नई है। तो यहाँ पे जो इंस्ट्रूमेंट हैं, जो लेबोरेटरीज हैं, यहाँ पे बनी हुई जो लाइब्रेरीज है, जो भी फैसिलिटीज है यहाँ पे, वो सब अप टू the mark है, बहुत अच्छी है, बहुत बढ़िया है, सब कुछ क्या है, बहुत बढ़िया है, हंड्रेड परसेंट। यहाँ की एक चीज बहुत खास बनाती है इस कॉलेज को, इस कॉलेज को एक चीज बहुत खास बनाती है और वो है यहाँ पे काम कर रही हुई प्लेसमेंट सेल। AIIMS Rishikesh की अपनी खुद की प्लेसमेंट सेल है, जो यहाँ पे पढ़ने वाले बच्चों को, जो बच्चे यहाँ पे पढ़ाई कर रहे हैं, क्योंकि हम बात करें यूजी कोर्सेज के, बट एक्चुअल में यहाँ पे भी मोर देन 40 मेडिकल साइंसेस के कोर्सेज चलाए जाते हैं, दूसरे भी बहुत सारे डिपार्टमेंट्स हैं। तो यहाँ की एक बहुत अच्छी बात है कि जो बच्चा इस यूनिवर्सिटी से पढ़ रहा है, इस मेडिकल कॉलेज के साथ एसोसिएटेड कॉलेजेस से पढ़ रहा है, चाहे वो कोई भी कोर्स कर रहा हो, आयुर्वेदिक हो या दूसरा किसी भी डिपार्टमेंट का हो, उस बच्चे की प्लेसमेंट सेल यहाँ पे जो है वो जॉब श्योर करवाते हैं, हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज देते हैं। वो आपको एक जॉब प्रोवाइड करवाएँगे अपने लेवल पे भी। वो आपका ऑप्शन है कि आपको लेना है कि नहीं लेना है। अगर आपने उससे सुटेबल, उससे बेटर जॉब खुद ही खोज लिया है तो वाई will you opt. अगर नहीं मिल रहा कहीं पे, आप परेशान हैं, तो they will ensure कि आप जॉबलेस ना रहें, आपकी कहीं ना कहीं प्लेसमेंट एक ठीक-ठाक वो करा के देते हैं। एंड ठीक-ठाक इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि AIIMS Rishikesh की बात हो रही है तो उसके लेवल का पैसा मिलेगा। ऐसा नहीं है कि आप हो एक लाख रुपए के आदमी और आपको आठ हजार रुपए काम करवाया जा रहा है, ऐसा नहीं होगा, राइट। तो यहाँ पे ये प्लेसमेंट सेल जो हाँ, वहां का है, ये भी एक बहुत अच्छा और पॉजिटिव नोट है, क्योंकि यहाँ से आप कोई भी कोर्स करके निकलते हैं तो जॉब अपॉर्चुनिटीज आपके लिए कॉलेज वाले खुद ही बहुत ज्यादा फिल्टर करके निकाल के देते हैं कि यहाँ यहाँ देख लो, यहाँ यहाँ हमारी पहचान है, यहाँ आप जाके AIIMS Rishikesh बोलेंगे तो आपका शायद इजीली हो जाएगा। बाकी आपकी इच्छा, आप लें या ना लें। तो ये भी एक बहुत अच्छा और प्लस पॉइंट है इस कॉलेज के साथ। फैसिलिटीज देखा जाए तो 125 एमबीबीएस सीट्स है यहाँ पे, और उसके अलावा मैंने बोला था कि बहुत सारे कोर्सेज है, बीएससी नर्सिंग है, एमएससी नर्सिंग है, MD, MS, MDS, MCH, DM, MCH, PDCC, MPH, medical MSc and PhD student, मतलब बहुत सारे कोर्सेज यहाँ पे अवेलेबल हैं। हमें इतना फोकस इस पे करना नहीं है, इतना टाइम यहाँ पे देना नहीं है। यहाँ पे न्यूमरस मेडिकल स्टूडेंट्स हैं और बहुत, बहुत सारे मेडिकल कोर्सेज हैं जहाँ पे 200 से ज़्यादा फैकल्टी की टीम है, मतलब एक अच्छी खासी फैकल्टी का ग्रुप है यहाँ पे जो आपको पढ़ाता है। एंड चूंकि ये एम्स है तो इसमें कोई डाउट नहीं है कि जो फैकल्टीज होंगे आपके वो बहुत ही ए ग्रेड के हैं। यस, यहाँ पे भी Well known internationally and overall nationally भी उनकी बहुत सारी किताबें लोग पढ़ रहे हैं, बहुत सारे रिसर्च पेपर पढ़ रहे हैं, बहुत सारी चीजें इन लोगों ने कर रखा है अपने फील्ड में। बहुत ही रिनोन लोग यहाँ पे आपको पढ़ाते हुए मिलेंगे। अगर आप देखा जाए यहाँ पे तो आउट पेशेंट यहाँ पे है, ग्रोइंग फुटफॉल, क्योंकि अभी नया बना है इसलिए यहाँ पे लिखा है आउट पेशेंट क्लिनिक्स में ग्रोइंग फुटफॉल है। यहाँ पे नंबर नहीं दिया, बट ये बोल रहे हैं कि अब यहाँ पे चूँकि धीरे धीरे फैसिलिटी डेवलप हो रही है तो यहाँ पे नंबर जो है आउट पेशेंट्स के, ओपीडीज के अब बढ़ रहे हैं। यहाँ पे 91 specialised clinical have been added clinics, 91 specialised clinics यहाँ पे ऐड की जा चुकी हैं पहले ही। और पहले यहाँ पे स्टार्ट हुआ था जब ये 2013 में तो 200 बेड थे, अभी यहाँ पे डेवलप करके 960 बेड, मतलब 1000 के आसपास यहाँ पे एक्टिव बेड्स हो चुके हैं कॉलेज पे। इमरजेंसी के लिए यहाँ पे टोटल 24 क्रॉस 7 क्रॉस 365, मतलब साल के हर दिन डेली की फैसिलिटी की बात करें तो यहाँ पे इमरजेंसी सर्विसेज हैं, जिसको दो तरीके में बांट दिया गया है, एक तो ट्रॉमा सर्जरी ट्रॉमा सेंटर में और दूसरा नॉर्मल इमरजेंसी मेडिसिन में। सबकी अलग-अलग बिल्डिंग्स हैं। यहाँ पे शायद आपको मैं दिखा भी दूं, यहाँ पे इस कॉलेज की ये भी एक खास बात है, ये भारत का एकमात्र और पहला एम्स है। एकमात्र है मतलब वनली, तो पहला ही होगा। ये पहला एम्स है जिस एम्स कॉलेज के साथ हेलीपैड बनाया गया है। मतलब पेशेंट्स को अगर आप कोई ऐसी जगह, क्योंकि पहाड़ी का एरिया है, हिली एरिया है, अगर पेशेंट को नॉर्मली गाड़ी से लेने जाए पहाड़ों से टेढ़े मेढ़े रास्तों से तो देर हो जाती है, पेशेंट्स की डेथ हो सकती है। इसलिए इस कॉलेज के साथ हेलीकॉप्टर फैसिलिटी भी दिया जाता है, जो इमरजेंसी कंडीशन में आप अपने पेशेंट को कॉल करके जैसे एंबुलेंस से लेके हॉस्पिटल आते हैं वैसे हेलीकॉप्टर से लेके आ सकते हैं। भारत का पहला और एकमात्र एम्स है जहां पे ये फैसिलिटी अवेलेबल है टिल now, right. ये इसका आपने बात कर रहे थे, ये इसका कॉलेज का इमरजेंसी गेट, यहाँ पे इमरजेंसी, ये इमरजेंसी वाली बिल्डिंग है और यहाँ पे इसका ये ट्रॉमा सेंटर भी होगा। ओपीडी बिल्डिंग इसकी ये रही, ओपीडी ब्लॉक ये रहा इसका ट्रॉमा सेंटर, सब कुछ सेपरेट, मतलब एक बढ़िया आपको कैंपस यहाँ पे दिखाई देने को, देखने को मिल जाता है। ये कॉलेज का ऑडिटोरियम है, यहाँ कैंपस में एक बहुत ही बड़ा और खूबसूरत सा ऑडिटोरियम बना हुआ है जहाँ पे बहुत सारी असेंबलीज वगैरह होती हैं। जहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ पे एक प्रॉपर एक कर्टन लगा हुआ है और वहाँ पे कोई चीज़ आपको दिखाई जा रही है, जहाँ पे यहाँ पे बैठ के बहुत सारे अलग-अलग देशों के झंडे भी लगे हुए हैं, क्योंकि इसका कोलैबोरेशन है। तो अगर आप कोई भी रिसर्च कर रहे हैं और अपने रिसर्च को डेमोन्स्ट्रेट करना चाहते हो तो आप इसी ऑडिटोरियम में बहुत सारे डॉक्टर्स एंड एक्सपर्ट के बीच में अपनी बातों को रखते हो और आप दूसरों की सुन के भी बहुत सारी चीजें सीखते हो। तो ये यहाँ का ऑडिटोरियम हो गया, ये क्लासरूम, बिल्कुल स्मार्ट क्लासरूम, जैसे आजकल के न्यू मेडिकल कॉलेजेस में हैं, वैसा ही यहाँ का स्मार्ट क्लासरूम, डिजिटल बोर्ड लगे हैं, वेल वेल फर्निश्ड, बिल्कुल एसी क्लासरूम। यहाँ पे क्लासरूम ना बोल के इनको लेक्चर थिएटर बोलते हैं, है ना, लेक्चर थिएटर बोलते हैं। यहाँ पे एकदम बढ़िया से क्लासेस आपको दिखाई दे रही हैं, तो आपको क्लासरूम की सर्विस के साथ भी बहुत अच्छी फैसिलिटी मिल जाती है। बट यहाँ की एक खास बात और है कि यहाँ पे बच्चों के लिए हर जगह होता है, ऐसी कोई खास बात नहीं है, लेकिन यहाँ का जो कैडेवर नॉलेज है, जो कैडेवर प्रैक्टिस है बच्चों की, कैडेवर होता है ना कि आपने सुना होगा कि जब आप मेडिकल कॉलेज में जाते हैं तो आपको कोई डेड बॉडी मिलती है, उस डेड बॉडी के ऊपर आप अपने अपने एक्सपेरिमेंट्स देखते हैं, कट लगाते हैं, इंसिजन कैसे करना है, कितना डीप करना है, कौन से बॉडी को कैसे ऑपरेट करना है, कौन सा ऑर्गन कहाँ एक्चुअली में प्लेस है, उसका कहाँ से कैसे क्या कनेक्शन। जब आप ये देखते हैं तो उस डेड बॉडी को ना, जो प्रिजर्व डेड बॉडी होती है उसको बोलते हैं कैडेवर। तो यहाँ पे जो यहाँ पे बहुत सारे लैब्स हैं और इन लैब्स में जो सर्जरी की लैब्स है जहाँ पे आप कैडेवर लेते हैं, यहाँ पे एक बहुत खास बात है जिसको मैं तब से कवर कर रहा था, मैं तब से कवर कर रहा था कि थोड़ा हाइप बना रहे। ये बहुत अच्छी बात है कि यहाँ पे ये मुझे पर्सनली भी बहुत अच्छा लगा जब मैंने रिसर्च करना शुरू किया और मुझे ये मिला तो लिटरली मुझे बहुत खुशी हुई। यहाँ पे लिखा है one of the best medical college for the cadaver practice. Cadaver practice के लिए सबसे बढ़िया मेडिकल कॉलेज में से एक है। रीजन क्या है, रीजन क्या है, जरा ध्यान से सुनिए। Each year six cadavers are given to the medical students every year. मतलब किसी एक पर्टिकुलर ईयर में 125 बच्चे हैं तो छह कैडेवर मिलते हैं आपको, छह बॉडीज मिलती हैं। 125 बच्चों पे छह बॉडी, मतलब एवरेज देखें तो 20 बच्चे को 20 बच्चे एक बॉडी पे काम कर रहे हैं, जो एक बहुत अच्छा रेशियो है। स्टूडेंट कैडेवर रेशियो बहुत सारे कॉलेजेस में इससे बहुत ज्यादा खराब है। यहाँ तक की कंडीशन ऐसी है कि पूरे साल में शायद एक बॉडी या दो बॉडी मिलती है। मतलब नॉर्मल एवरेज देखा जाए ना दूसरे मेडिकल कॉलेज में, आपको डिफरेंस समझाना ही हो तो 50 स्टूडेंट्स पे एक कैडेवर और यहाँ पे 20 पे एक। You got the point. हर साल बच्चों को छह डेड बॉडीज दी जा रही है, किसी को मार नहीं देते हैं वो वो जो डेड बॉडीज अवेलेबल होती है वो कराते हैं। वैसे भी पहाड़ी एरियाज है तो एक्सीडेंट्स वगैरह बहुत ज़्यादा होते हैं, तो ऐसे उनको अवेलेबिलिटी है तो वो करा रहे हैं। तो एक ये बहुत अच्छी बात है कि आपको कैडेवर की नॉलेज यहाँ पे बहुत अच्छी होती है। यहाँ पे बहुत सारे अच्छे अच्छे आप देखेंगे लैब्स बने हुए हैं पढ़ाई के दृष्टिकोण से। आपके सर्जरी की लैब ये होगी I guess. यहाँ पे क्लिनिकल एनाटॉमी स्किल लैब, एक स्किल लैब बनाई गई है। अब यहाँ पे क्या है, एनाटॉमी स्किल लैब का मतलब क्या है कि देखो दूसरे कॉलेजेस में क्या है ना कि आपको एक प्रोफेसर है जो एनाटॉमी बच्चों को जो first year second first year and लगभग सेकेंड ईयर में भी आधा टाइम तक चलता है, जब आप जाएंगे मेडिकल कॉलेज में पता चलेगा। तो जो एनाटॉमी वाला पार्ट होता है ना, ये बहुत बेसिक और बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है आपको जानना। तो बच्चे अपनी जो पढ़ाई कर रहे हैं अपने प्रोफेसर से वो तो कर रहे हैं, बट कभी-कभी थोड़ा डीप जानना होता है, डीप नॉलेज चाहिए होती है, या आपको कोई एक्स्ट्रा नॉलेज चाहिए होती है, तो उसके लिए एक लैब बनी हुई है जहाँ पे आपको यहाँ पे सारी इंफॉर्मेशन, मतलब डीप एंड डिटेल इंफॉर्मेशन यहाँ पे रखी हुई है। If you want to learn extra, learn बहुत ज्यादा आपको करना है कि मुझे हर चीज सीखनी है, तो कॉलेज में एक करिकुलम को फॉलो कर रहे हैं तो वो भी बाउंडेड है, वो आपको जितनी चीजें बताना चाहिए उतना बताते हैं। बट अगर आपको बहुत अच्छा सीखना है तो आप स्किल लैब में आइए और यहाँ पे बैठ के वीडियोस देख के अपनी नॉलेज को आप इन्हेंस कर सकते हैं। यहाँ पे ये भी एक लैब की ही फोटो दिख रही है, कुछ प्रैक्टिकल लेबोरेटरी, पूर्व स्नातक यूजी अपग्रेडेड प्रयोगशाला। यहाँ पे बहुत सारी लाइब्रेरी की बात करें, सेंट्रल लाइब्रेरी, ये यहाँ के सेंट्रल लाइब्रेरी का एंट्रेंस है। यहाँ पे लाइब्रेरी लिखा हुआ है बट आपको दिखेगा नहीं क्योंकि फोटो बिल्कुल अंधेरे में ली गई है। तो यहाँ पे सेंट्रल लाइब्रेरी का ये एंट्रेंस है। एक अच्छी लाइब्रेरी है यहाँ पे, जहाँ पे आपको पढ़ने के लिए एक अच्छा एनवायरनमेंट मिल जाता है, एक बढ़िया एनवायरनमेंट मिल जाता है। मैंने बताया कॉलेज नया बना हुआ है तो फैसिलिटीज सारी यहाँ पे बहुत अच्छी हैं। बुक्स वगैरह आपको बहुत अच्छे से मिल जाती हैं, सारी किताबें जो आपके ज़रूरी ज़रूरत की हैं वो सारी बुक्स वगैरह मिल जाती हैं। एक अच्छा एनवायरनमेंट मिल जाता है आपको पढ़ने लिखने के लिए यहाँ पे। तो ये फैसिलिटीज़ में भी ये बहुत बढ़िया कॉलेज है, राइट, लाइब्रेरी के फैसिलिटीज़ में। बट लाइब्रेरी से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सर हम जाएँगे तो रहेंगे कहाँ। मैंने जानबूझ के वाली फोटो डाली ना, एकदम कलरफुल कलरफुल सा दिख रहा है ना, वाइब्रेंट सा, देखते ही लग रहा है कि यार ये क्या है। ये एक्चुअली में यहाँ के हॉस्टल्स है। यस बच्चों, boys hostel and girls hostel आप देखेंगे, आप कभी भी कोई इमेज देखेंगे तो ऐसे कलरफुल से बिल्डिंग दिखेंगे, स्पेसिफिकली गर्ल्स हॉस्टल, ये एक्चुअली में गर्ल्स हॉस्टल्स हैं। यहाँ पे ऐसे कलरफुल से बिल्डिंग है। हॉस्टल्स की बात करें तो सारे मेडिकल आइडियल मेडिकल कॉलेजेस के जैसे यहाँ पे सेपरेट बॉयज हॉस्टल है, सेपरेट गर्ल्स हॉस्टल है, राइट। एंड दो टाइप के हॉस्टल्स हैं। There are two, there are two hostels, boys hostel for MBBS student, क्योंकि बॉयज की इंफॉर्मेशन ज्यादा मिल पाई। बॉयज हॉस्टल दो वैरायटी का है। एक में जब आप फर्स्ट ईयर में होगे ना, जब आप फर्स्ट ईयर में होगे तो आपको तीन रूम का सेट दिया जाएगा, तीन रूम का सेट, सॉरी, तीन स्टूडेंट्स के लिए दो रूम का सेट दिया जाएगा जिसमें सारी फैसिलिटी होंगी और आपको अपना पहला साल लगभग यहाँ पे मोस्टली दो सेमेस्टर तक आपको यहाँ पे गुजारना होता है, है ना। In first year hostel you will get apartment like hostel. आपको बिल्कुल लगेगा ना कि एक टू बी एच के मिल गया है, apartment like hostel, two rooms for the three students, यहाँ पे तीन स्टूडेंट्स दो रूम शेयर कर रहे होंगे लगभग पहले साल तक। Then और उसके बाद आप मूव करोगे सीनियर बॉयज हॉस्टल में, जहाँ पे आप सिंगल रूम मिलता है आपको और आपको एक रूम में चेयर, टेबल, अलमीरा, बेड, फैन, ट्यूबलाइट, ये सब कुछ मिल जाता है। And the best part is एक बार जब आपको सिंगल रूम अलॉट हो जाता है तो आप उसको अपना, अपने तरीके से कस्टमाइज करके बना लीजिए। You are the king of that room, आप उस रूम के अपने किंग हैं, राइट। तो यहाँ पे ये फैसिलिटी बहुत अच्छी है। यहाँ पे एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट और है, हॉस्टल्स आर वेरी क्लीन, बहुत साफ हॉस्टल्स हैं। Not only the hostel, we have clean and green campus. आपका कैंपस भी बहुत साफ सुथरा है, इसीलिए दिस ईयर मतलब 2023 में year AIIMS Rishikesh won second prize in the terms of best clean hospitals in India. तो आप क्लीनलीनेस का लेवल समझ सकते हैं कि पूरे इंडिया में इसको अवार्ड मिला है, दूसरे नंबर पे ये कॉलेज आया है साफ सफाई में। और वो हॉस्टल की बात नहीं हो रही है, हॉस्पिटल की बात हो रही है। सबसे साफ सुथरे हॉस्पिटल्स में भी आता है। तो सफाई का लेवल बहुत अच्छा है, कोई कर्फ्यू नहीं होती है ना, कोई कर्फ्यू नहीं होता। आप एक नॉर्मल एंट्री करिए अपने रजिस्टर में and you can go anywhere any time, आपको कोई कर्फ्यू नहीं मिलता है। जो रात में खाने पीने वाले हैं उनको खाने पीने के लिए यहाँ पे कॉलेज के अंदर कैंटीन्स वगैरह भी टोटल ऑल टाइम 24 घंटे खुले कैंटीन्स मिल जाते हैं। ये हॉस्टल के अंदर का व्यू है, यहाँ से ये एकदम रंग बिरंगा सा हॉस्टल, जहाँ पे अंदर थोड़े इंडोर गेम्स के लिए कैंपस भी बना हुआ है, जहाँ पे आप खेल कूद सकते हैं। आप रूफ पे, वहाँ पे जो छत है, छत की एक स्पेसिफिक टाइमिंग होती है जब तक कि हॉस्टल के छत खुलते हैं, तो छत पे भी आप बढ़िया सा गॉसिप कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ अपना अच्छा टाइम स्पेंड कर सकते हैं। तो हॉस्टल्स ओवरऑल बहुत अच्छे हैं रहने के लिए। यहाँ पे वो, वो जो अपार्टमेंट लाइक रूम की बात कर रहा था, एक यहाँ पे वो दिखा रहा हूँ, और इसके ठीक बाद आपको यहाँ पे वो अपार्टमेंट रूम, एक रूम के बाद सिंगल रूम्स भी मैंने, सॉरी सिंगल रूम ये वाला दिखा दिया, जहाँ पे एक सिंगल मिलता है जिसमें आपको रहना है। और ये हॉस्टल बॉयज हॉस्टल का एंट्रेंस है, ये बॉयज हॉस्टल है, ये थोड़ा सा कलरफुल नहीं है, लाइक गर्ल्स नहीं है ये, राइट। मेस की बात करें तो यहाँ की मेस फैसिलिटी भी बहुत अच्छी है। मैंने लास्ट वाले एम्स में भी आपको बताया था कि वहाँ पे स्टूडेंट यूनियन ही मेस को रन कर रहा है। स्टूडेंट का एक यूनियन है जो ये गवर्न करता है कि ज्यादा मेजॉरिटी में बच्चे क्या खाना पसंद करते हैं और उसके अकॉर्डिंग ही खाना वहाँ पे बनाया जा रहा है, जैसे एम्स भुवनेश्वर में था वैसे ही यहाँ पर भी, यहाँ पर भी स्टूडेंट ही स्टूडेंट के लिए मेस रन कर रहे हैं। स्टूडेंट्स ही अपने में से ही सेलेक्ट करते हैं कि कौन गवर्न करेगा, कौन देखेगा। तो कुछ आपके जो सीनियर्स होंगे वो seniors on the basis of majority वो इलेक्ट किए जाते हैं, सेलेक्ट किए जाते हैं और वो ही आपके लिए मेस चला रहे होते हैं। नॉमिनल आपको पैंतीस सौ रुपये पर मंथ तक के आसपास में खाना मिल जाता है, बट कभी-कभी आप थोड़ा सा चटोरापन कर रहे हैं, कुछ चीजें चेंज कर रहे हैं, तो ओवरऑल आप देखें तो साढ़े चार हजार तक।
पैंतीस सौ से साढ़े चार हज़ार तक में मिल जाता है। कभी कभी आप कुछ एक्स्ट्रा मंगाना है तो आपको एक्स्ट्रा मंगाना पड़ता है, आप उसका अलग से पे करते हैं। यहाँ पे आपको एक मुझे जो मिला है ये उन्नीस में, देखो ऐसे लिखा हुआ है कि मेस नंबर तीन में ये इस तारीख से इफेक्टिव है कि स्नैक्स क्या आएगा, डिनर क्या आएगा, ब्रेकफास्ट क्या आएगा। तो ऐसा ही on the basis of majority, majority क्या डिमांड कर रही है, बच्चे क्या ज्यादा खाना चाह रहे हैं, क्योंकि स्टूडेंट बडीज गवर्न कर रही हैं इसको, स्टूडेंट के लिए कर रहे हैं, तो यहाँ पे आप जैसा खाना चाहेंगे ऑन डिमांड मोस्टली वैसी चीजें आपके लिए अवेलेबल करा दी जाती हैं। तो खाने पीने की बात भी बहुत बढ़िया हो गई, मतलब सस्ते में मनचाहा खाना आपको यहाँ पे मिल रहा है, राइट। साफ सफाई का बात हम लोग पहले ही कर चुके हैं। आप देखिए साफ सफाई यहाँ पे ये खाली वाला है और यहाँ पे थोड़ा सा भरा हुआ है। खाना पीना एकदम बढ़िया हाइजेनिक तरीके से, हाइजीन बहुत अच्छा है, खाना पीना बहुत अच्छा है यहाँ का, सेटिस्फैक्ट्री फूड क्वालिटी आपको यहाँ पे सर्व की जाती है। तो कॉलेज अच्छा है, आउट पेशेंट बढ़ रहे हैं, अभी नया कॉलेज है इसलिए बहुत ज्यादा नहीं है जैसे हर कॉलेज के लिए बोलता हूँ, लेकिन रिसर्च फैसिलिटीज अच्छी हैं, यहाँ पे पीजी की सीट्स काफी अच्छी हैं। तो और एक तो पहाड़ों के बीच में भी है, देवभूमि Uttarakhand में, तो पेशेंट्स के लिए ये वैसे ही डिमांडेड बना हुआ है। लेकिन अच्छी पढ़ाई के साथ साथ, अच्छे खाने के साथ साथ, अच्छी हॉस्टल फैसिलिटी के साथ साथ स्पोर्ट्स एंड एंटरटेनमेंट का भी एक आइडियल मेडिकल कॉलेज के जैसे इस कॉलेज में आपके बहुत अच्छे से ध्यान रखा गया है। यहाँ पे आपको आउटडोर और इंडोर सारे गेम्स के लिए सारी फैसिलिटीज अवेलेबल है, चाहे आप बास्केटबॉल कोर्ट की बात करें जो आपको पीछे वैसे भी दिख रहा है, या आप यहाँ पे बैडमिंटन कोर्ट की बात करें, वॉलीबॉल कोर्ट की बात करें, क्रिकेट ग्राउंड की बात करें, टेबल टेनिस इंडोर गेम्स की बात करें, जिम यहाँ पे है, well equipped gym, modern gym बने हुए हैं। इसके अलावा कॉलेज में डीजे नाइट, कॉलेज में डीजे नाइट, इनका एनुअल फेस्ट पायरेक्सिया, वो भी बहुत अच्छा और बहुत बढ़िया इवेंट होता है। कॉलेज के अंदर बहुत सारे कल्चरल फेस्ट, यानी आपको एंटरटेनमेंट पे भी यहाँ पे कोई कमी नहीं मिलने वाली है। तो कॉलेज ओवरऑल अभी तक जो आपने देखा, तो मेरे अकॉर्डिंग ये कॉलेज बहुत सारे बच्चों का ड्रीम कॉलेज हो सकता है और होना चाहिए, क्योंकि अगर आप तैयारी कर रहे हैं, प्रिपरेशन कर रहे हैं, एडमिशन लेना है आपको यूजी कोर्स में, तो मैं यही बोलूँगा ना कि आप बार-बार मैं बोलता हूँ कि आप जितने मेंटल लेवल पे हो, जो आपका बेस्ट मेडिकल कॉलेज हो, गो फॉर that, उसके लिए चाहिए, उसको ऑप्ट करिए। तो ये एम्स भी आपका ड्रीम कॉलेज हो सकता है। कुछ लोगों के लिए लोकेशन वाइज हो सकता है, है ना, कि Uttarakhand में है। कुछ लोगों के लिए करिकुलम वाइज हो सकता है कि जो चीज हम एम्स दिल्ली में पढ़ते हैं वही चीज हम यहाँ पढ़ रहे हैं।
बहुत सारी चीजें हैं। कुछ लोगों के लिए इसलिए कि यार पीजी करना बहुत आसान हो जाएगा आगे का, कुछ लोगों के लिए कि चलो यार रहना खाना बहुत अच्छा है दूसरे मेडिकल कॉलेज से, तो सबका अपना अपना अट्रैक्शन है, राइट, सबका अपना अपना अट्रैक्शन है, तो ये हो सकता है। बट होने के लिए आपको क्या रैंक लाना पड़ेगा, क्या मार्क्स लाने पड़ेंगे। यहाँ का फीस स्ट्रक्चर देखा जाए तो एमबीबीएस की फीस काफी सस्ती, पाँच हजार तीन सौ छप्पन, लाइक ऑल एम्स पाँच हजार के आसपास इसकी फीस है। यहाँ पे आपको साढ़े चार ईयर का कोर्स मिलता है और एक साल का आपका, आपका क्या है, ए, क्या बोलते हैं, इंटर्नशिप हो गया नॉर्मली, है ना। एंड यहाँ पे जो कट ऑफ गई है 680 थी जनरल कैटेगरी के लिए 2022 में, 23 में 690 बढ़ गई, तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं 24 में भी बढ़ेगी क्योंकि नंबर ऑफ स्टूडेंट्स काफी बढ़ चुके हैं। ओबीसी 670 से 680, यहाँ पे भी बढ़ोतरी हुई है, तो यहाँ पे ओबीसी कैटेगरी में डेफिनेटली एक अच्छा जंप देखने को मिलेगा। ईडब्ल्यूएस 674, 680, 694 प्लस, एससी 621, 642, तो 660 प्लस चाहिए होगा। एसटी 597, काफी अच्छा जंप, तो ठीक ठाक जंप इस बार भी 640 मार्क्स तक आपको ये कॉलेज, ये एक्सपेक्टेड है, मैं मतलब कोई क्लेम नहीं कर रहा, बट एक ट्रेंड देख के हम लोग क्या कर रहे हैं कि अज्यूम, एक अजम्पशन निकालते हैं क्या चीज पॉसिबिलिटी क्या है, ताकि आपको मैं मदद कर पाऊं कि बेटा अगर तुझे इस कॉलेज में जाना है और तू किस भी एक्स वाई जेड कैटेगरी से है तो तुझे इससे ज्यादा मार्क्स सिक्योर करने हैं ताकि तेरा ये कॉलेज सिक्योर हो जाए, राइट। ये पर्पज है। हम ये नहीं बोल रहे कि 600, अब आप 640 ले आना, बोलना सर मिले ही नहीं, नहीं मिल रहा, तो लड़ने वाली बात नहीं। ये एक आपको हम लैंडमार्क देते हैं कि कम से कम इतना ले आओ ताकि आप सेफ सिक्योर फील करो, राइट। तो I hope कि आपको AIIMS Rishikesh का ये वीडियो पसंद आया होगा और आ, और ऐसे ही वीडियोस के साथ हम लोग मिलेंगे आगे। अभी भी, अभी भी, अभी भी काफी टाइम बचा हुआ है। अगर आप सपना देखते हैं कि कौन सा मेडिकल कॉलेज हमें चाहिए, क्या हमें क्रैक करना है, तो मेहनत करते रहिए, तैयारी करते रहिए, आखिरी तक लड़ते रहिए, मिलेगा आपका सपना, आप पूरा कर पाएंगे और आपको मिलेगा आपका ड्रीम कॉलेज। इसी शुभकामना के साथ आज के लिए विदाई, मिलते हैं अगले कॉलेज में। Till then, God bless, take care, have fun.